नमस्कार मित्रांनो PS Education या चॅनलमध्ये आपले स्वागत आहे। दोस्तों तो आज हम सेतु अभ्यासक्रम कक्षा दसवीं विषय हिंदी दिन बयालीस का अभ्यास करने वाले हैं। आओ अभ्यास करें। पहला प्रश्न, उपरोक्त परिच्छेद पर चार प्रश्न तैयार कीजिए। पहला प्रश्न, बाल गंगाधर जी को स्कूल में पढ़ाने की तनख्वाह कितनी मिलती थी? दूसरा प्रश्न, तिलक जी ने कौन सी डिग्री पास की? प्रश्न तीसरा, तिलक जी वकालत की डिग्री लेकर अध्यापक क्यों बने? प्रश्न चौथा, तिलक जी कौन सी वकालत नहीं करना चाहते थे? प्रश्न पांचवा, तिलक जी के मित्र आश्चर्य क्यों हुए? प्रश्न छठा, तिलक जी को कैसे पैसों की ज़रूरत नहीं थी? प्रश्न सातवां, तिलक जी के मित्र को तिलक जी के बारे में क्या पता चला? प्रश्न आठवां, तिलक जी किसके साथ बात कर रहे थे? प्रश्न नौवां, वकालत पास करने के बाद तिलक जी के मित्र ने उनसे क्या पूछा? प्रश्न दस, घर में कब कुछ नहीं होगा? इन दस प्रश्नों में से आप कोई भी चार प्रश्न लिख सकते हो। आओ सृजन करें। किसी भी एक उपपठित गद्यांश पर चार प्रश्न तैयार कीजिए। तो हम एक उपपठित गद्यांश देखेंगे। समस्याएं वस्तु जीवन का पर्याय है। यदि समस्याएं न हो तो आदमी प्रायः अपने को निष्क्रिय समझने लगेगा। यह समस्या वस्तुत जीवन की प्रगति का मार्ग प्रशस्त करती है। समस्या को सुलझाते समय, उसका समाधान करते समय व्यक्ति का तत्व उभर कर आता है। धर्म, दर्शन, ज्ञान, मनोविज्ञान इन्हीं प्रयत्नों की देन है। पुराणों में अनेक कथाएं यह शिक्षा देती है कि मनुष्य जीवन की हर स्थिति में जीना सीखे, वह समस्या उत्पन्न होने पर उसका समाधान का उपाय सोचे। बड़े बड़े समस्त ग्रंथों और महापुरुषों के अनुभव का निष्कर्ष यह है, संघर्ष से डरना अथवा उससे विमुख होना यह बड़ा अहितकर है।
तो दोस्तों, हम इस गद्यांश पर प्रश्न तैयार करेंगे। धर्म, दर्शन, ज्ञान आदि किसकी देन है? प्रश्न दूसरा, कौन जीवन की प्रगति का मार्ग प्रशस्त करती है? प्रश्न तीसरा, व्यक्ति का तत्व कब उभर कर आता है? प्रश्न चौथा, पुराणों के कथाओं से हमें कौन सी सीख मिलती है? प्रश्न पांचवा, समस्या उत्पन्न होने पर क्या करना चाहिए? प्रश्न छठा, मनुष्य जीवन को कौन सी स्थिति में जीना चाहिए? प्रश्न सातवां, महापुरुषों के अनुभव का निष्कर्ष क्या है? प्रश्न आठवां, बड़ा हितकार क्या है? इन आठ प्रश्नों में से आप कोई भी चार प्रश्न लिख सकते हो। मित्रांनो, व्हिडिओ आवडल्यास लाईक आणि सबस्क्राईब करायला विसरू नका।